Good morning students, <clears throat> my name is Meenu Naruka from Rajasthan TT college. मैं b.sc 3rd year को एंजियोस्पर्म टैक्सोनॉमी एंड एम्ब्रियोलॉजी में जो टॉपिक पढ़ा रही हूँ वो टॉपिक है फ्लावर से रिलेटेड जो भी बातें होती हैं वो मैं आपको बताऊंगी। कि इसके अलावा मैंने आपको बताया कि जो फ्लावर है उसमें चार चक्र पाए जाते हैं, दो सहायक चक्र होते हैं और एक दो जो होते हैं वो आवश्यक चक्र होते हैं, क्योंकि एक कंप्लीट फ्लावर के लिए इन चारों चक्रों का होना आवश्यक होता है। इसके अलावा फ्लावर को जब हम बनाते हैं, that means जो फ्लावर का डायग्राम बनाते हैं या फ्लोरल फार्मूला जब हम लिखते हैं, तो उसको लिखने से पहले हमें फ्लावर से रिलेटेड जो भी जानकारी है वो हमें पता होनी चाहिए। हमें बहुत सारी चीजों का पता होना चाहिए कि फ्लावर कंप्लीट है या इनकम्प्लीट है। That means complete flower है वो होगा कि इसमें चारों चक्र उपस्थित हैं। इसके अलावा अगर हम फ्लावर को बाहर से अंदर की तरफ, जो चक्र है उनको अगर बाहर से अंदर की तरफ देखें तो हमें बहुत सारी चीजों का पता होना चाहिए, जैसे कि जो सेपल है और पेटल है, या फिर हमें ये कहेंगे कि सेपल का जो चक्र है, बाह्यदल पुंज जिसे हम कहते हैं कैलेक्स, ठीक है, कैलेक्स आपस में किस प्रकार से जुड़े हुए हैं, किस प्रकार से उनकी व्यवस्था है, उनकी कितनी संख्या है। इसी तरीके से जो पेटल है, पेटल का जो चक्र है जिसे कि हम कोरोला कहते हैं, पेटल जो है वो कोरोला में किस प्रकार से जुड़े हुए हैं या पूर्ण रूप से मुक्त है, उनकी संख्या कितनी प्रकार की है, कित, किस प्रकार की है। इसी तरह जो फ्लावर है उसको हम बराबर भागों में डिवाइड कर सकते हैं या फिर बराबर भागों में डिवाइड नहीं कर सकते हैं, इन बातों को पता होना चाहिए। इसके अलावा जब अगर हम तीसरे चक्र की बात करते हैं जिसे हम पुमंग कहते हैं, एंड्रोसियम, ठीक है, तो इसमें पुंकेसरों की संख्या कितनी है, that means स्टेमन जो है उनकी संख्या कितनी है, ठीक है। और इसके अलावा जो पुंकेसर हैं आपस में किस प्रकार से जुड़े हुए हैं, उनकी किस प्रकार से व्यवस्था है, क्या कुछ पुंकेसर जुड़कर फिलामेंट ट्यूब का निर्माण करते हैं या सारे जो स्टेमन है वो जुड़कर फिलामेंट ट्यूब का निर्माण करते हैं, कौन से जो स्टेमन है वो फर्टाइल है, कौन से जो जो स्टेमन है वो जो है बंद है, मतलब नॉन फर्टाइल कहेंगे, स्टेराइल है। इसके अलावा जो पुंकेसर एक चक्र में व्यवस्थित है या दो चक्रों में व्यवस्थित है या अधिक चक्रों में व्यवस्थित है, कहने का मतलब पुंकेसर एक ही चक्र में व्यवस्थित है या अलग-अलग चक्रों में व्यवस्थित है, कुछ पुंकेसर जुड़े हुए हैं आपस में या कुछ पुंकेसर नहीं जुड़े हुए हैं, या सारे जो पुंकेसर हैं वो जुड़े हुए हैं, क्या जो पुंकेसर हैं वो जो वो कोरोला है उससे जुड़े हुए हैं या उससे पृथक है। तो इस प्रकार से बहुत सारी जानकारी हमें होनी चाहिए, ठीक है। इसी प्रकार से अगर हम जायांग की बात करते हैं मतलब गायनोशियम की अगर हम बात करते हैं तो इसमें भी हमें बहुत सारी चीजों का पता होना चाहिए कि जो अंडाशय है उसकी स्थिति किस प्रकार से है। मतलब अंडाशय जो ओवरी है उसकी पुष्पासन पर, that means जो थैलेमस है उसके ऊपर इसकी स्थिति किस प्रकार से है, क्या जो अंडाशय है वो अधोवर्ती है या ऊर्ध्ववर्ती है, मतलब इंफीरियर है या सुपीरियर है या सेमी सुपीरियर है। तो इस प्रकार से हमको ध्यान रखना है कि अंडाशय की स्थिति पुष्पासन पर किस प्रकार से है, ये भी हमें याद रखना है। इसके अलावा जो कार्पल है उनकी संख्या कितनी है फ्लावर के अंदर, और जो कार्पल है वो एक है या अधिक है, मतलब कि जो फ्लावर है उसे हम एक अंडपी कहेंगे, द्वि अंडपी कहेंगे या बहु अंडपी कहेंगे। कहने का मीन्स कि इसमें एक कार्पल है, दो कार्पल है या अधिक कार्पल है, ठीक है। इसके अलावा जो अंडाशय जो है उसमें जो बीजांड जो होते हैं, ओव्यूल जिसको हम कहते हैं, उन ओव्यूल की स्थिति किस प्रकार से है और जो ओव्यूल जो है प्लेजेंटा पर उनका व्यवस्था किस प्रकार से है, इसका हमें पता होना चाहिए। इसके अलावा जो, जो अंडप है जिसे हम कार्पल कह रहे हैं वो किस प्रकार से है, एक कोष्ठकी है मतलब या द्विकोष्ठकी है, बहुकोष्ठकी है, इस प्रकार का हमें पता होना चाहिए। और बीजांडों की व्यवस्था वास्तव में किस प्रकार से होनी चाहिए। तो इस प्रकार से बहुत सारी चीजों का हमें जब पता होगा तो उसके बाद ही हम फ्लावर का जो डायग्राम है वो बना सकते हैं। और इसके अलावा फ्लोरल जो डायग्राम है, सॉरी फ्लोरल जो फार्मूला है उसको हम लिख सकते हैं। तो ये बहुत सारी छोटी-छोटी चीजें जब हमें पता होंगी तभी हम किसी भी फैमिली का फ्लावर डायग्राम बना सकते हैं और फ्लोरल फार्मूला लिख सकते हैं। तो हम पढ़ रहे थे कि जो, जो फ्लावर जो होता है, एक कंप्लीट फ्लावर होता है, उसमें दो सहायक चक्र होते हैं और एक सॉरी दो आवश्यक चक्र होते हैं, जिसमें हम जायांग के बारे में पढ़ रहे थे। That means जो जायांग जो होता है वो पुष्पीय पर्णों का सबसे भीतरी भाग होता है जो कि पुष्पासन पर स्थित होता है, ठीक है। इसके अलावा जो जायांग जो होता है वो किसका बना होता है, अंडपों का बना होता है, that means carpals का बना होता है, ठीक है। और इस कार्पल्स के भी तीन भाग होते हैं। सबसे पहला जो भाग होता है उसे हम ओवरी कहेंगे, that means अंडाशय कहेंगे। दूसरा जो भाग होता है उसे हम वर्तिका कहते हैं, उसे हम स्टाइल कहेंगे। तीसरा जो भाग होता है वर्तिकाग्र कहते हैं, जिसे हम स्टिग्मा कहते हैं। तो सबसे पहले जब हम बात करते हैं अंडाशय, जिसे कि हम ओवरी कहते हैं, यह कार्पल that means जो अंडप है उसका प्रमुख भाग होता है और यह वर्तिका के नीचे पुष्पासन पर रखा हुआ फूला हुआ भाग होता है। डायग्राम में हम देख ही सकते हैं।
डायग्राम में जब हम देखते हैं इसमें तो वास्तव में आप देखिए इस डायग्राम के अंदर कि ये जो जायांग है, जो कि ये पूरा ये जो भाग है इसको हम कार्पल कहेंगे, और ये जो अंडाशय, इसका फर्स्ट जो भाग है अंडाशय, ये पुष्पासन पर व्यवस्थित है और ये इसका फूला हुआ भाग है, ठीक है। और इस अंडाशय में आप देख सकते हो ये बीजांड है जो कि प्लेजेंटा पर, यहाँ पर ये प्लेजेंटा इस पर लगे हुए हैं और यहाँ पर कोष्ठकों की संख्या भी आ, मतलब हो, आ, किस तरीके से होती है ये भी हमें पता होना चाहिए। तो जो अंडाशय जो होता है उसमें बीजांड जो होते हैं बीजांड सन पर लगे रहते हैं, that means placenta पर लगे होते हैं। और बीजांड में, बीजांड में क्या उपस्थित होता है, बीजांड में भ्रूण कोश that means embryo sac पाया जाता है। एम्ब्रियो सैक के बारे में हम एम्ब्रियोलॉजी में अलग से पढ़ेंगे क्योंकि ये एक अलग टॉपिक है। बीजांड अंडाशय में बीजांड सन पर लगे होते हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया। कार्पल का जो दूसरा भाग मुख्य भाग होता है वो है वर्तिका, जिसे हम स्टाइल कहते हैं। वर्तिका कहलाता है यह। अंडप का जो मध्य भाग होता है उसे हम स्टाइल कहते हैं। यह वृंत के समान होता है। अब आप इस डायग्राम में देख सकते हो कि अंडप जो है, ये अंडप है पूरा, और इसका ये वाला जो भाग है, ये वाला जो भाग है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो भाग है इसे हम वर्तिका कहते हैं, स्टाइल कहते हैं, ठीक है। तो ये कैसा दिखाई देता है, ये फ्लावर के समान दिखाई देता है। अब इस फ्लावर में हम तीसरा भाग जो देखते हैं अंडप का, मतलब कार्पल का तीसरा भाग जो होता है वो होता है वर्तिकाग्र, मतलब वर्तिका का अग्रभाग, वर्तिकाग्र जिसे हम स्टिग्मा कहते हैं, ये कार्पल का तीसरा प्रमुख भाग होता है। वर्तिकाग्र यह अंडप का सबसे सीरस्थ भाग होता है और यह चिपचिपा भाग होता है। कई प्रकार का हो सकता है, जैसे छत्रक के आकार का। आप इस डायग्राम में देख सकते हो कि जो स्टिग्मा जो होती है वो छत्रक के आकार की, इस तरीके से छत्र के आकार की हो सकती है, ठीक है, लंबी हो सकती है तथा पिच्छकी, that means जो पंख आपने देखे हैं उसके समान हो सकती है, पिच्छकी हो सकती है, पंखों के समान हो सकती है, या फिर तस्तरी के समान हो सकती है। अब यहाँ पर ये क्या है, ये है स्टिग्मा, ये वर्तिका है और ये वर्तिकाग्र है, तो यहाँ पर तस्तरी के समान हो गई। यहाँ पर ये जो वर्तिका है और ये वर्तिकाग्र है, मतलब स्टिग्मा है, ये पंखों के समान हो गई। यहाँ पर भी आप देख सकते हो ये तस्तरी के समान, that mean disc के समान हो गई, ठीक है। या फिर पालीवत हो सकती है, मतलब लॉब्ड भी हो सकती है। ये कुछ आ, मतलब सीरियस भाग जो होता है वर्तिका का, जिसे हम वर्तिकाग्र कहते हैं, ये लॉब्ड भी हो सकता है, मतलब कुछ पालियों में डिवाइड भी हो सकता है या फिर लिनर प्रकार की भी हो सकती है। इस तरीके से ये दिखाई दे सकती है, इस तरीके से इसका संरचना हो सकती है जिसे हम रेखित कह सकते हैं, या फिर ये हुड के समान भी हो सकती है। ठीक है, रेडिएट हुड के समान इस प्रकार से, इस प्रकार इसकी संरचना भी कुछ जो फ्लावर्स होंगे या कुछ फैमिली जो होती है उन्हें फ्लावर्स जो पाए जाते हैं उसमें इसकी संरचना, that means जो वर्तिकाग्र है उसकी संरचना इस प्रकार से हो सकती है। ठीक है, या फिर कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि जो वर्तिकाग्र that means जो स्टिग्मा है वो द्विशाखी हो जा हो सकती है, जैसे कि मतलब दो शाखाओं में डिवाइड दिखाई देती है। ठीक है, इसके अलावा भी यह कई प्रकार से हो सकती है। तो इस प्रकार से हमें जब फ्लावर का जो डायग्राम बनाएँगे और उसका फार्मूला रखेंगे तो हमें इन छोटी-छोटी चीजों का हमको शो करना पड़ेगा, इसलिए हमें ये याद रखना होगा कि जो वर्तिकाग्र जो होती हैं किस-किस प्रकार से होती हैं। इसके अलावा वर्तिकाग्र की और भी स्थिति पाई जा सकती है, जैसे आप इस डायग्राम में देखिए गायनोबेसिक स्टाइल। ठीक है, तो गायनोबेसिक स्टाइल ये ऑब्जेक्टिव टाइप के जो प्रश्न होते हैं उसमें आ सकता है कि जायंग नाभिक वर्तिका इंपॉर्टेंट है, ये जायंग नाभिक वर्तिका गायनोबेसिक स्टाइल है, इसको समझाइए, इसको बताइए। तो वर्तिका जब पुष्पासन से सीधी जुड़ी रहती है, ठीक है, अभी हमने क्या पढ़ा था कि जो अंडाशय है वो पुष्पासन पर व्यवस्थित रहता है, लेकिन यहाँ पर गायनोबेसिक स्टाइल की स्थिति में क्या है कि जब वर्तिका सीधी पुष्पासन पर रखी है, ठीक है, जब वर्तिका, उसमें क्या होगा कि जैसे ये फ्लावर है, ये जो फ्लावर है, अब इस फ्लावर में क्या होगा, हम देख रहे हैं कि जो अंडाशय है वो पुष्पासन पर व्यवस्थित है, लेकिन जो गायनोबेसिक स्टाइल है तो उसमें क्या होगा, जो, जो ये वर्तिका जो है स्टाइल जो है वर्तिका, ये क्या होगा, ये सीधी इससे जुड़ी होगी। तो ऐसी जो स्टाइल जो होती है वर्तिका जो होती है उसको जायांग नाभिक वर्तिका या गायनोबेसिक स्टाइल कहते हैं। ठीक है, और इसके अलावा तथा दो या चार पालियों उसे घिरे रहती हैं। अब आप इसमें देख रहे हो कि यहाँ पर ये पुष्पासन पर व्यवस्थित सीधी जुड़ी हुई और दो या चार पालियाँ, वन टू थ्री फोर, चार पालियाँ इसमें इसको घेरे रहती हैं। यहाँ पर ये जो वर्तिका है ये पुष्पासन पर व्यवस्थित है और ये चार पालियाँ इसको घेरे हुए रहते हैं। तो इस प्रकार की व्यवस्था जायांग नाभिक वर्तिका कहलाती है, जायांग नाभिक स्टाइल कहलाती है। कहने का मीन्स स्टाइल भी कई प्रकार की हो सकती है, वर्तिका भी कई प्रकार की हो सकती है। अब एक इसी प्रकार से हम दूसरी स्थिति देखते हैं, स्टाइलोपोडियम। स्टाइलोपोडियम मतलब स्टाइलोपोडियम भी जो कुछ फैमिली होती है उसमें स्टाइलोपोडियम वाली स्थिति पाई जाती है। वो किस प्रकार से पाई जाती है? अधोवर्ती अंडाशय।
That means जब ओवरी इंफीरियर हो, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि जो फ्लावर है उसमें हर चीज की अलग अलग स्थिति हो सकती है, हर पार्ट की अलग अलग स्थिति हो सकती है। तो इसी प्रकार ओवरी यहाँ पर क्या बता रहे हैं, इंफीरियर। ये मैं अभी आपको बताऊँगी कि ओवरी की जो स्थिति है किस प्रकार से हो सकती है, कि इंफीरियर हो सकती है, सुपीरियर हो सकती है या सेमी सुपीरियर हो सकती है। ये एक अलग से टॉपिक है, वो मैं आपको बताऊँगी। लेकिन यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको बताती हूँ कि अधोवर्ती अंडाशय का मतलब ये है कि जब ओवरी जो होगी, फ्लावर की जो फ्लावर के अंदर जो ओवरी होगी वो पुष्पासन में अंदर एक प्या, जब पुष्पासन प्याले के समान संरचना बना लेता है और ओवरी उसमें चली जाती है, तो इस प्रकार की जो स्थिति होती है तो उसे हम ओवरी इंफीरियर कहते हैं। मतलब उस टाइम पे ओवरी कैसी होगी, इंफीरियर स्थिति होगी उसकी, अधोवर्ती स्थिति होगी। तो अधोवर्ती अंडाशय के शीर्ष पर एक द्विपालित ग्रंथि जायंगों पर एक डिस्क उपस्थित होती है, ठीक है। इसमें आप जब ओवरी की इंफीरियर स्थिति होगी और उसका जो शीर्ष भाग होगा उस पर क्या होगा कि द्विपालित जायांगोपारिक डिस्क उपस्थित होती है, जिसे वर्तिका पाद या स्टाइलोपोडियम कहते हैं। अब इसके प्रत्येक पाली से दो स्वतंत्र वर्तिकाएँ निकलती है। मतलब इससे क्या होगा, सबसे पहले क्या हुआ, जो अंडाशय उसकी स्थिति कैसी है, इन्फीरियर, मतलब अंडाशय पुष्पासन में अंदर समाया हुआ है, ठीक है। अब इसके ऊपर क्या होगा, जो ये अंडाशय इसके शीर्ष पर क्या होगा, एक द्विपालित ग्रंथिल जायांगोपालिक डिस्क उपस्थित होगी, एक डिस्क उपस्थित होगी, मतलब द्विपालित ग्रंथिल डिस्क होगी। अब इसके ऊपर भी क्या होगा कि प्रत्येक पाली से, ये जो पाली है इससे भी दो स्वतंत्र वर्तिकाएँ निकलती हैं। तो वर्तिकाओं का जो आधारी भाग होता है उसको स्टाइलोडियम कहते हैं, जबकि इस प्रकार की जो वर्तिका पाई जाती है उसको स्टाइलोपोडियम कहते हैं, और जो वर्तिकाओं का आधारी भाग जो होगा उसको स्टाइलोडियम कहते हैं। आज के लिए बस इतना ही, आगे हम कल पढ़ेंगे।